Coefficient of mutual inductance के ऊपर एक और प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम नंबर 11। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन आप चैप्टर पढ़ रहे हो और चैप्टर को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है थियोरेटिकली, क्योंकि सिलेबस तो बहुत कम हो गया, कुछ ही टॉपिक बचे हुए हैं जो आपके इंपॉर्टेंट है और आपको पढ़ने भी हैं, जैसे कि self inductance, mutual inductance, Faraday's law, बस यही बचा हुआ है और कुछ नहीं है खास इसके अंदर। क्वेश्चन बना आपके सामने ये, the mutual inductance between two coils is 2.5 henry, मतलब एम की वैल्यू दे रखी है 2.5 हेनरी में। आगे बोल रहा है if the current in one coil is changed at the rate 20 ampere per second, तो आप ये कह सकते हैं कि D I upon D T दे रखा क्योंकि रेट है ये करंट के चेंज होने का 2 एम्पियर पर सेकेंड, ठीक है। What will be the induce E M F in the other coil, तो मतलब इंड्यूस ई एम एफ पूछा है, ये बता देंगे। अब आपको पता है यार इंड्यूस ई एम एफ का फॉर्मूला क्या होता है, M D I upon D T magnitude के हिसाब से। ये पूछा गया एम की वैल्यू कितनी है 2.5, D I upon D T कितना है 2 है ये। अब 2 की 2.5 से मल्टीप्लाई करोगे तो यार ये 5 हेनरी में आ जाएगा, सॉरी चूंकि इंड्यूस ई एम एफ है तो 5 आ चुका है, यूनिट हो जाएगी वोल्ट में। तो यही पूछा गया था। ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं, ऐसे क्वेश्चन लगाने से ये फ़ायदा होता है कि आपकी प्रैक्टिस मजबूत हो जाती है, आपको मज़ा आना शुरू हो जाता है। Thank you. अगले क्वेश्चन में बात करते हैं भाई आपसे।